आप सभी को मेरा नमस्कार। तो दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम आपके लिए सावन मास में सुनी जाने वाली ganesh chaturthi vrat katha लेकर आए हैं। तो प्रेम से बोलिए गणेश जी भगवान की जय हो। दोस्तों, एक बार भगवान शिव जी, माता पार्वती जी नर्मदा नदी के किनारे बैठे थे। वहाँ माता पार्वती जी ने भगवान शिव जी से समय व्यतीत करने के लिए चौपड़ पासा खेलने को कहा। भगवान शिव जी चौपड़ खेलने के लिए तैयार हो गए, परंतु इस खेल में हार जीत का फैसला कौन करेगा, यह प्रश्न उनके समक्ष उठा। तो भगवान शिव जी ने कुछ तिनके एकत्रित कर उनका एक पुतला बनाकर उसकी प्राण प्रतिष्ठा कर दी और उस, उस पुतले से कहा, बेटा हम चौपड़ खेलना चाहते हैं, परंतु हमारी हार जीत का फैसला करने वाला कोई नहीं है, इसलिए तुम बताना कि हम दोनों में से कौन हारा और कौन जीता। उसके बाद भगवान शिव जी और माता पार्वती जी चौपड़ खेलना शुरू कर दिया। यह खेल तीन बार खेला गया और संयोग से तीनों बार माता पार्वती जी ही जीत गई। खेल समाप्त होने के बाद बालक से हार जीत का फैसला करने के लिए कहा गया तो उस बालक ने महादेव जी को विजय बताया। यह सुनकर माता पार्वती जी क्रोधित हो गई और क्रोध में उन्होंने बालक को लंगड़ा होने और कीचड़ में पड़े रहने का श्राप दे डाला। बालक ने माता पार्वती जी से माफ़ी मांगी और कहा कि यह मुझसे अज्ञानतावश ऐसा हुआ है, मैंने किसी द्वेष भाव में ऐसा नहीं किया है। बालक द्वारा क्षमा मांगने पर माता जी ने कहा, यहाँ गणेश पूजन के लिए नाग कन्याएं आएगी, उनके कहे अनुसार तुम गणेश जी का व्रत करो, ऐसा करने से तुम तुम मुझे प्राप्त करोगे। यह कहकर माता पार्वती जी शिव जी के साथ कैलाश पर्वत पर चली गई। एक वर्ष के बाद उस स्थान पर नाग कन्याएं आई। तब नाग कन्याओं से श्री गणेश जी महाराज के व्रत की विधि मालूम करने पर उस बालक ने 21 दिन तक लगातार गणेश जी का व्रत किया। उसकी श्रद्धा से गणेश जी महाराज प्रसन्न हुए। उन्होंने उस बालक को मनोवांछित फल मांगने को कहा।
उस पर उस बालक ने कहा, हे विनायक जी महाराज, मुझे इतनी शक्ति दीजिए कि मैं अपने पैरों से चलकर अपने माता-पिता के साथ कैलाश पर्वत पर पहुंच सकूं और वे यह देखकर प्रसन्न हो। तब बालक को वरदान देकर श्री गणेश जी महाराज अंतर्धान हो गए। इसके बाद वह बालक कैलाश पर्वत पर पहुंच गया और कैलाश पर्वत पर पहुंचने की अपनी कथा उसने भगवान शिव जी को सुनाई। चौपड़ वाले दिन से माता पार्वती जी भगवान शिव जी से विमुख हो गई थी। देवी के रुष्ट होने पर भगवान शिव जी ने भी बालक के बताए अनुसार 21 दिनों तक श्री गणेश जी महाराज का व्रत किया। इस व्रत के प्रभाव से माता पार्वती जी के मन से भगवान शिव जी के लिए जो नाराजगी थी वह समाप्त हो गई। तब यह व्रत विधि पूर्वक शंकर भगवान ने माता पार्वती जी को बधाई। यह सुनकर माता पार्वती जी के मन में भी अपने पुत्र कार्तिकेय से मिलने की इच्छा जागृत हुई। तब माता पार्वती जी ने भी 21 दिन तक भगवान श्री गणेश जी महाराज का विधि पूर्वक व्रत किया तथा दुर्वा फूल और लड्डुओं से गणेश जी महाराज की पूजा अर्चना की। व्रत के 21वें दिन कार्तिकेय स्वयं माता पार्वती जी से मिलने आ गए। उस दिन से श्री गणेश चतुर्थी का यह व्रत समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति करने वाला व्रत माना जाता है। इस व्रत को करने से मनुष्य के सारे कष्ट दूर होकर मनुष्य को समस्त सुख सुविधाएं प्राप्त होती है। तो कहानी सुनने वाले, हुंकारा भरने वाले, कहानी पूजा पाठ करने वाले गणेश जी महाराज सभी की मनोकामनाएं पूरी करे, सभी पे अपना आशीर्वाद बनाए रखे। तो प्रेम से बोलिए गणेश जी भगवान, माता पार्वती जी, भगवान शिव जी की जय हो।